जय श्री कृष्णा दोस्तों, राधे राधे। मेरे चैनल learning with siya में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज हम पाँच नंबर के ठाकुर जी के लिए आपको बहुत ही प्यारी सी एक हैवी ड्रेस बनाना सिखाएँगे। ये ड्रेस आप करवा चौथ को भी धारण कर सकते हो ठाकुर जी को और दिवाली पर भी। तो चलिए वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए मेहमान हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए, उसके बाद बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए। और हाँ, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो चलिए वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये देखिए हम पाँच नंबर के ठाकुर जी की ड्रेस बना रहे हैं, तो उसके लिए हमने डायामीटर कट कर लिया है। ऐसा करने से हमारा काफ़ी टाइम सेव हो जाता है, बच जाता है काफ़ी टाइम। ये देखिए दस इंची बाई दस इंची का हमने ये डायामीटर कट किया है। ये सैटन हमने चिपका लिया, पेस्ट कर लिया, नीचे अस्तर भी कट कर लिया है। अब करना क्या है, ये देखिए हमारे ये निशान दिखाई दे रहा है, आप इसे हाईलाइट कर सकते हैं। ये देखिए इसको इस तरीके से। अब यहाँ किनारे किनारे सिलाई लगा करके और उसके बाद ये कमर की जो गोलाई हमें दिखाई दे रही है, देखिए इसमें इम्प्रेशन आ रहा है, इसको कट करके निकाल देंगे। ये कट करने के बाद इसे यहाँ से टिश्यू टेप से हम लॉक कर लेते हैं। टिश्यू टेप लगाने के बाद इसको देखिए यहाँ से नाप लेते हैं, ये चार इंची आ रहा है। तो हमने देखिए ये सवा चार इंची चौड़ी नेट की हमने ये पट्टियाँ कट कर ली हैं। अर्ज हमारा 45 इंच का अर्ज है, तो हमने इसकी तीन पट्टियाँ अर्ज हमने ली हैं। 45 इंटू थ्री यानी 135 इंची लंबी और सवा चार इंची चौड़ी ये हमने नेट की पट्टियाँ कट की हैं। और इनको आपस में जोड़ने के बाद में हम इसमें प्लेट्स डालेंगे। प्लेट्स हमेशा आपको जैसे बताते हैं उसी तरीके से हमें ये प्लेट्स डाल करके घेर तैयार करना है। पतली नेट है इसलिए हम इसकी जब प्लेट्स बनाएँगे ना तो एक तो बहुत पास पास बनाएँगे। ये देखिए ये हमने बनाई एक प्लेट, दूसरी, तीसरी, बहुत धीरे धीरे बढ़ाएँगे तब ये अच्छी घनी बन करके आएँगी। थोड़ी सी भी दूर कर देंगे तो ये उतनी अच्छी नहीं लगेगी, तो इसलिए पहले ये प्लेट्स बिल्कुल पास पास बना करके घेर तैयार कर लेते हैं। और जो कमर की गोलाई रखेंगे ना वो लगभग छः इंची आएगी हमारी। ये कमर का जो इसकी गोलाई है वो छः इंची के लगभग है, तो छः इंच के अंदर हम ये सारी प्लेट्स तैयार कर लेते हैं।
ये देखिए, ये हमारा घेर बन गया और बिल्कुल अपने आप गोल हो गया। हमें इसे गोल करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ी है। अब इसको हम ये डायमीटर के ऊपर रखेंगे। रखने के बाद यहाँ कमर की गोलाई के साथ इसे अटैच कर देंगे। थोड़ा सा अगर से बड़ा होगा तो एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे और ज़्यादा बड़ा हुआ तो जो एक्स्ट्रा होगा उसे कट करके निकाल देंगे। तो यहाँ से इसे पहले लगाना शुरू करते हैं। अब देखिए ये लेबल से थोड़ा सा आगे जा रहा है हमारा घेर, तो इसे कट करके बिल्कुल इसके लेबल में कर लेते हैं। ये देखिए बराबर कर लिया हमने कटिंग करके। अब दोनों साइड से इसे टिश्यू टेप से हम लॉक कर लेते हैं। अब नेफा लगा लेते हैं। अब इसको देखिए मोड़ेंगे। मोड़ने के बाद ये डोरी को लगाया इस तरीके से और ऊपर इसके ओवरलैप किया, फोल्ड किया और यहाँ किनारे किनारे पर हम सिलाई इसमें लगा देंगे। नेफा बन गया। देखिए मूव कर रहा है नेफा हमारा आसानी से। और इसको अब ओवरलैप करके थोड़ी सी यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। ये बेस बन गया एक हमारा। चाहे तो आप इस तरीके के बेस रेडीमेड खरीद सकते हैं। रेडीमेड खरीदने के बाद में आपको केवल डेको, डेकोरेशन इसका करना रह जाता है। तो अब इसका डेकोरेशन करेंगे, लेकिन वो हम बाद में करेंगे। पहले चोली बना लेते हैं। देखिए चोली हम सैटन की बना रहे हैं, तो सैटन की हमने पट्टी कट कर लिया, साथ ही अस्तर भी कट कर लिया। और चोली हमने देखिए सवा दो इंची चौड़ी ली है और लगभग चौदह इंची हमने ये लंबी ली है। इसको क्या करेंगे, अस्तर भी हमने कट कर लिया है। उल्टा रखेंगे, उल्टा रखने के बाद में यहाँ से सिलाई लगा करके इसको पहले पलट लेंगे। चोली हमने इतनी चौड़ी क्यों ली है, क्योंकि थोड़ा मौसम है ना चेंज हो गया है, तो हम थोड़ी सी आस्तीन बनाएंगे इसमें। और अगर से आप स्लीवलेस बनाते हो बिल्कुल, तो आपको सब सवा दो इंची की बजाय आपको डेढ़ इंची में ही काम चल जाएगा। इस साइड से जहां पर हमने ये देखिए कच्ची सिलाई लगाई है, उस साइड से इसे लॉक कर लेंगे गोटे से या टिश्यू टेप से।
ये दो पीस हमने कर लिए। इसके बाद में दोनों पीस को हमने अपोजिट रखा। जो गोटे वाला साइड है, वो स्लीव्स की साइड जाएगा और जो प्लेन वाला है, वो गले की तरफ़ आएगा। अब इसको देखिए, इस तरीके से रखेंगे। रखने के बाद लगभग वन फोर्थ इंची पर हम यहाँ से सिलाई लगाएँगे और दो इंची तक लगाएँगे। सिलाई लगाने के बाद इसको देखिए, इस तरीके से सेंटर से रख के और ये मोड़ करके सिलाई लगा देंगे। इसे मोड़ लें। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर निशान लगाएँगे लगभग डेढ़ इंची पर और यहाँ से इस तरीके से मोड़ते हुए हम सिलाई लगा लेंगे एल शेप में। इसकी कटिंग करेंगे और हल्का सा कट यहाँ देंगे ताकि पलटने में आसानी रहे। इसे पलट देते हैं। अब नीचे पाइपिंग लगा देंगे और पाइपिंग को हम थोड़ा ज़्यादा लेंगे ताकि हम इसी से चोली को पीछे से बाँध सकें। तो ये पहले यहाँ से इस तरीके से सिल करके लगाना शुरू करेंगे। एक डोरी हमारी ये हो गई बांधने के लिए। एक डोरी हम ऊपर की साइड और लगा देंगे क्योंकि एक ही डोरी से जब हम बांधते हैं ना चोली को तो यहाँ गले की साइड थोड़ा सा झोल आता है, इसलिए एक एक डोरी हम यहाँ और लगा देंगे। ये देखिए चोली हमारी बन गई। अब इसका पोशाक का हम डेकोरेशन कर लेते हैं। अब इसका डेकोरेशन देखिए कैसे करेंगे। ये पूरे घेर में हम तीन तीन इंची पर मार्क करेंगे। हर तीन इंची पर हम मार्क कर लेते हैं। अब ये जो हमने निशान लगाए हैं ना, इन निशान के ऊपर हम यहाँ कमर से की गोलाई से लेकर के यहाँ तक इस तरीके से ये स्टोन चेन लगाएँगे। स्टोन चेन हम सिंगल नहीं लगाएँगे, इसे हम डबल लगाएँगे। एक बार लगाने के बाद में फिर दूसरी बार और इसके साथ में ही बिल्कुल सटा करके ऐसे लगाएँगे। आप चाहें तो डबल चेन आती है एक प्लास्टिक की बनी हुई, आप वो भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं ये मेटल वाली ही लगाना पसंद करती हूँ तो मैं यही लगा रही हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसे ये बोन फिक्स या फेवी बॉन्ड की मदद से इसे चिपका देते हैं।
ये चेन देखिए, हम ये बोन फिक्स की मदद से चिपकाते हैं। ये देखिए स्टोन चेन हमने लगा ली। इसके बाद हम क्या करेंगे, ये बूटियाँ लिए हैं हमने रेड कलर की चुनरी प्रिंट की। इन बूटीज को हम लगाएँगे ग्लू गन की मदद से। साथ साथ एक एक बूटी हम ये भी लगा लेंगे। तो हर ब्लॉक के अंदर हम एक एक बूटी लगाएँगे, ये बड़ी वाली और एक एक लगाएँगे छोटी। फिर यदि हमें कोई कमी लगती है तो फिर हम थोड़ा सा और ऐड ऑन कर सकते हैं, लेकिन इतना ही मुझे लगता है काफ़ी रहेगा, इनफ है। इस तरीके से हम सारी बूटियाँ लगा लेते हैं पहले। ये देखिए हमने इनको चिपका लिया, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। थोड़ी सी हमें और कमी लग रही है, थोड़ी हैवी कम लग रही है, तो इसके लिए देखिए मैंने ये लहंगे वाली बूटी लिए हैं इस तरीके की। इन बूटी को और मैं इनके किनारे पर लगा दूँगी तो इससे हमारी पोशाक एकदम हैवी लगने लगेगी। ये भी हम ग्लूगन की मदद से ही चिपकाएँगे। ये देखिए हमारी पोशाक पूरी बन गई है और बहुत ही प्यारी लग रही है, काफ़ी हैवी लुक में लग रही है। अब आप इसे चाहे करवा चौथ पे बनाइए या दिवाली पे, बहुत ही प्यारी लगेगी। दोस्तों इसका मुकुट भी हम बहुत हैवी बनाने वाले हैं, लेकिन वो अगले वीडियो में आपको सिखाएँगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है इसलिए। और इसकी देखिए चोली हमने बिल्कुल सिंपल बनाई है। चोली में हम इतना ज़रूर करेंगे, जहाँ हमारी सिलाई दिख रही है वहाँ हम स्टोन चेन को लगा लेते हैं यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ताकि ये जो सिलाई हमारी दिख रही है ना ऊपर से वो ना दिखे और अच्छी लगे, चोली का लुक भी अच्छा हो जाए। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। अगले वीडियो में बहुत जल्दी ही मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए राधे राधे।